हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं rankine Gordon formula. देखिए हमारे पास रैंकाइन गॉर्डन फॉर्मूले की जरूरत क्यों पड़ी। सबसे पहले देखिए यूलर भाई साहब आए, यूलर भाई साहब ने अपना फॉर्मूला दे दिया फॉर लॉन्ग कॉलम। अब सब कहने लगे ये तो सिर्फ लॉन्ग कॉलम का है, ठीक है, बाकी कॉलम्स का क्या बनेगा, शॉर्ट का है हमारे पास, मीडियम का भी है, ठीक है, तीन तरह के कॉलम है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि बाकियों का फॉर्मूला क्या बनेगा, तो रैंकाइन कहता है फिक्र मत करो, मैं हूं, ठीक है, मैं अपना फॉर्मूला दे रहा हूं ये, और इस फॉर्मूले को आप कहीं भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है, आप शॉर्ट के लिए करो, मीडियम के लिए करो, चाहे लॉन्ग के लिए करो, ठीक है। तो हमारे पास जो फॉर्मूला है रैंकाइन गॉर्डन का फॉर्मूला है वो क्या है, one by P is equal to one by P C plus one by P E. वो कहता देखो जो पीई फॉर्मूला है वो तो यूलर का ही है, यूलर वाला फॉर्मूला ही है, यूलर्स फॉर्मूला ही है, मेरी उसमें कोई टेंशन नहीं है, उसने फॉर्मूला दे दिया था, मैंने उसका ही यूज कर दिया। और ये जो पीसी है वो मैंने दे दिया क्रशिंग के लिए, क्रशिंग के लिए दे दिया। देखो मेरे भाई, मैंने इस चैप्टर पे काफी वीडियोस बनाई हैं, आपने अगर नहीं देखी हैं तो ऊपर प्लेलिस्ट का लिंक दे रहा हूं, आप ऊपर क्लिक करके उस प्लेलिस्ट के लिंक को और पहली वीडियो से आप स्टार्ट हो जाओ और आखिर तक देखो, तब ये चीजें ज्यादा क्लियर समझ आएंगी, ठीक है। तो मजा आता है ना एक एक क्लियर करने में बात। तो देखो अगर वो कहता कि ऐसे करो, जब भी हमारे पास ये फॉर्मूला लगाना है तो हमारे पास कॉलम के हिसाब से ये फॉर्मूला लगाना है। किस तरह से, अगर तो कहता है शॉर्ट कॉलम आ गया, शॉर्ट आ गया, तो शॉर्ट कॉलम में आप सबको पता है कि जो बकलिंग होती है वो नहीं होती, ठीक है, वहां पे जो बकलिंग नहीं होती, सिर्फ होता क्या है, क्रशिंग होती है। तो आप क्या करना, क्रशिंग होती है, बकलिंग तो नहीं होती, बकलिंग नहीं होती, तो आप कहते हैं ये करना कि जो पीई है उसको जीरो कर देना, मतलब इग्नोर कर देना, ठीक है, जीरो करने का नहीं, इसको इग्नोर कर देना है क्योंकि हमारे पास है ही नहीं है, बकलिंग नहीं है। तो ये फॉर्मूला हमारे पास क्या बन जाएगा, बस one by P is equal to one by P C. सिर्फ ये ले लेना, क्रशिंग वाला फॉर्मूला ले लेना, दूसरे को छोड़ देना, ठीक है। अगर आप कहता है कि आपके पास लॉन्ग कॉलम आ जाए तो, तो लॉन्ग कॉलम आ जाए तो हमारे पास क्या होगा, लॉन्ग कॉलम में आपको पता है कि उसमें क्रशिंग नहीं होती, ठीक है, क्रशिंग नहीं होती, बकलिंग होती है, बकलिंग होती है।
तो वो कहता है अच्छा ऐसा होता है तो ऐसे करो, ये क्रशिंग वाले फॉर्मूले को छोड़ दो, दूसरे को ले लो बस, one by P is equal to one by P E, क्योंकि क्रशिंग तो है ही नहीं है, तो क्रशिंग वाला फॉर्मूला रहने दो लॉन्ग कॉलम के लिए, यूलर वाला फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, ये भी सही है कहता, ठीक है। उसके लिए तो तीनों का, तीनों का करना है हमने। तो तीसरे के लिए हमारे पास क्या होगा, मीडियम कॉलम के लिए, तो मीडियम कॉलम, कॉलम के लिए ये कहता पूरा पूरा फॉर्मूला यूज कर लो, मीडियम कॉलम के लिए पूरा पूरा फॉर्मूला ये यूज कर लो। हमारे पास उसमें दोनों होते हैं, देखिए क्रशिंग भी होती है और बकलिंग भी होती है, तो इसलिए वो कह रहा है कि ऐसे करो पूरा का पूरा फॉर्मूला यूज कर लो, one by P is equal to one by P C plus one by P E, ये पूरा फॉर्मूला यूज कर लो। अब देखो ये फॉर्मूला बनाएगा कैसे, बनाएगा ये कि पीसी जो है, देखो इसका जो डेरिवेशन है छोटी सी है, ठीक है, आपको इजी वे से समझ आ सकती है। अगर आपको चाहिए तो मैं अलग से एक वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, और आप उसके बाद वीडियो के बाद थंबनेल आएगा, वहां पे क्लिक करके आप देख सकते हो। अभी मैं आपको एक जनरलाइज्ड चीज बता रहा हूं कि रैंकाइन ने वहां पे क्या-क्या आपको दिया है, ठीक है। फॉर्मूला है, करना कुछ नहीं है, पीई मतलब यूलर्स फॉर्मूला यहां पुट कर देना, और पीसी क्रशिंग लोड है। क्रशिंग लोड क्या होता है, जैसे यहां पे देखो ये हमारे पास जो स्ट्रेस होती है, क्रशिंग स्ट्रेस है, वो क्या होती है, लोड पर यूनिट एरिया। तो यहां से जो फॉर्मूला उठाना है, जो स्ट्रेस इनटू एरिया क्या आ जाएगा, ये क्रशिंग लोड आ जाएगा, वो यहां पुट कर देना है, और यूलर फॉर्मूला यहां पुट कर देना, उसके बाद हमारे पास वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। तो उसके लिए मैं अलग से करा दूंगा, अभी ये आप समझ सकते हैं। तो इजी है ये बातें, ये बातों को समझो कि उनका नजरिया क्या है देखने का। एक फिर से कहूंगा कि आप देखो पेपर पास करने का सिर्फ मत सोचो, ये सोचो दुनिया ने कैसे नजरिए बदले अपने और किस तरह से हमें सेफ रहने के लिए घर बिल्डिंग्स दी हैं। इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग, मान लो पचास मंजिली है, सौ मंजिल है, वो बनाई है तो फॉर्मूलाज के बेस पे उनको उन फॉर्मूले पे भरोसा है, इसलिए, ठीक है, इसलिए ये सारी चीजें की हैं। तो आप भी इन फॉर्मूलाज को समझो और एक्चुअल लाइफ में दिमाग लगाओ कि हाँ ये एक्चुअल लाइफ में किस तरह से चलते हैं, सिर्फ ये नहीं कि मैंने पेपर पास करना है, ठीक है। थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे।